आज जो टॉपिक हम पढ़ेंगे that is relations तो यह हमारा कल के टॉपिक के आगे की continuation है that was cartesian product तो cartesian product में हमने देखा था कि ordered pair में लिखते हैं हम ठीक है जी p x q को हम x, y के ordered pair में लिखते हैं तो इस पे अब आगे relations क्या है अगर मैं आपको एक word में relation समझाओं तो relation को हम capital R से denote करते हैं बट bold नहीं करते हैं ठीक है bold अगर आप R को कर देंगे तो वो होता है आपका real numbers और जब capital R आप simple देखेंगे तो इसको बोलते है relations नॉर्मल इसके साथ word relation लिखी देते हैं ताकि confusion नहीं हो तो relation जो है relation R that is क्या है it is subset of A cross B बस इस चीज को आप याद रखो यह सबसे important और सबसे basic बात है चीक है जी क्या बनी आपसे कोई एक word में पूछे relations क्या होते है relations subset होते है A cross B का तो अब इसको जैसे example से पढ़ने कोशिश करते हैं जैसे नीचे उसने लिया है कि P जो है ABC ले ले लेते हैं और Q जो है अली भानू बिनोय चंद्रा एंड दिव्या ले लिया सेट अब इसके बात क्या होगा वो कहता है कि Cartesian product अगर आप करोगे तो कितने होंगे elements अब इसमें क्या है वो कहता है कि आप P cross क्यों तो सब आपको लिखना आता ही है जैसे ए भानू का लिख दिया फिर एक को बिनोय के साथ ऐसे आप सारे लिख सकते हैं अब एक introduce कर रहा है relation वो कहता है relation are between the first element x and second element y of each ordered pair ठीक है नीचे उसने relation दे दिया कि x और y में लिखेंगा आप relation such that x is the first letter of the name y तो आपने first letter उठाना है अब first letter आप उठाओगे तो कैसे उठाओगे ए अली का आएगा बी भानू का आएगा बी बिनोय का भी आएगा और c चंद्रा का आएगा दिव्या का कुछ नहीं है क्योंकि हमारे पास a b c है तो हमने क्या किया राइट में इस जो circular diagram है इसको हम बोलते है arrow diagram क्या बोलते हैं इसको हम arrow diagram इससे समझते हैं बड़े असानी से समझाएगा पी सेट a b c हमने यहां बना लिया left में q सेट हमने names लिखके यह बना लिया अब relation है this is relation relation क्या था कि हमें पहले नाम के साथ पहले letter को join करना है तो a के साथ किसे उसने join कर दिया अली के साथ बी के साथ दो बनते थे बानू और बिनौ है दोनों को join कर दिया और c के साथ उसने सिरफ चंदरा को join करा दिव्या जो है q set में खाली रह गया है तो यह मेरा arrow diagram है relation की representation के लिए ठीक है अब इसकी जो दो forms है यानि की roaster form और set builder form वो दोनों बनती है set builder form कौन सी है set builder form is this form set builder form आपकी यह वाली form है कि r r क्या है क्योंकि subset है तो खुद भी एक set है r is set of all x y ordered pair वैसे ही चेक है जी such that x is first letter of the name y where x belongs to p and y belongs to q clear है जी आपको next वो कहता है कि इसकी roasted form क्या है roaster form sorry तो roaster form जो है roaster form is r is equal to a ali element सारे लिखेंगे b bhanu comma b b noy and c chandra ordered pair ले लिए आपने सारे लिख दिये this is my roaster form तो यह relations इस example से तीनों हमने समझ लिए arrow diagram set builder form और roaster form अब रहेगी definition की बात अगर मैं आपको कहता हूँ कि मैंने आपो गाता कि r is subset of a cross b तो आप देखो कोई भी form देख लो चाहे आप roaster form देख लो सबसे असान होती है देखनी क्या roaster form subset नहीं है क्या क्योंकि मैं a को सब के साथ लिखता a का नाम अगर मैं a cross b बनाता यानि कि p cross q बनाता अगर मैं तो मैं a का अली के साथ लिखता पहला element फिर मैं a का बनाता के साथ लिखता फिर ऐसे ही मैं सारे लिखता है ऐसे मैं 15 elements लिखता ना तो relation में अब कितने elements हैं सिरफ 5 लेकिन है तो वहीं नहीं 15 elements में से तो यानि कि यह बात बिल्कुल ठीक है कि relation is always a subset of जो cross product करते हैं Cartesian product करते हैं इस case में relation is subset of p cross q जो हम check कर सकते हैं अब कुछ important definition है देखो अब हमें अच्छे से समझ आएंगी है पहली definition देखो क्या बोल रही है definition 2 कह रही है a relation r from a non empty set a to a non empty set b language पे ध्यान दो relation from a to b is subset of is subset of the Cartesian product a cross b बिल्कुल सही है जो हमने बात करी थी कि r जो है that is always a subset of a cross b इसी बात को बोल रहा है language लेकिन आपको बड़े चाहे समझ नहीं पड़ेगी कि ताकि आपको कहीं लिखनी है तो समझ आए कि relation from a to b is subset of a cross b आगे क्या बोलता है the subset is derived by describing a relationship तो आप उसको एक describe करने पड़ेगी relationship जैसे उपर उसने क्या करी थी कि आपका first letter का name उठा रहा था है letter उठा रहा था वो between the first element and the second element of the ordered pair a cross b ठीक है आर जो होगा वो a cross b यानि a comma b अगर a का a है और b में b बिलोंग कर रहा है तो इस ordered pair के बीच में क्या relation होगा वो describe किया जाएगा चीक है जी the second element is called image of first element ये चीज पहला आपका vocabulary आगई that is image बोलते है यानि कि जो हमने उपर देखी थी कि जैसे हमने a देखा था इदर और उसके सामने अली नाम लिखा हुआ था और उसको वो connect कर रहा था तो जब ordered pair बनाया हमने तो a comma alie का बन गया था तो अब alie को हम बोले अली is image of a तो यानि जो बाद में आती है that is image चीक है और आगे जाके आप functions में देखेंगे मैं यहीं बता देता हूँ वैसे आगे आएगा a को हम pre image बोल देते हैं a को हम pre image बोल देते हैं clear आपको तो image word आपको clear हो गया अब definition 3 next definition आचा इसमें ऊपर पिछ्छी definition में आप add कर सकते हैं जैसे आपको वो छोटा a था a is related to b भी लिख सकते हैं कहीं books में ऐसा भी लिखा जाकता है तो यह भी fully allowed है कि a is related to b यह ordered pair a, b के लिए है a is related to b भी ऐसा भी आपका है इसका मतलब a relation है definition 3 the set of all the first elements of first elements किसका set first elements का set right of the ordered pair in the relation are किसी भी relation का first elements का जो set होगा ठीक है उसको हम क्या बोलेंगे from set a to set b is called domain यह बहुत important है इसको आज के बाद आप भूलोगे नहीं domain किसे बोलते हैं जैसे अभी हमने यहाँ पर a, b, c ले लिया था उपर वाली diagram में और यहाँ पर क्या था नेम्स थे अली, भानू, राइट और c से एक नाम था चंद्रा और d से दिव्या ठीक है जी तो a, अली, b, भानू, c, चंद्रा यह मेरे relation से जुड़ गये थे तीनों तो मेरे set क्या बन गया, a, अली का बन गया था, ठीक है जी, b, भानू का बन गया था, ठीक है, b किसे repeat हो रहे था बट यहाँ एक से काम चला रहते हैं, कोई दिक्कत ही है, c से 4 का बन गया था, ठीक है, और d खाली रह गया था, तो जो first element है, यानि कि जो p के elements हैं, उनको हम ब बोलते हैं, domain, और जो भी मेरे second elements use हो रहे हैं, relation के अंदर, उनको बोलते हैं, co domain, तो यानि first element relation का, a, b, c जो बचा, उसे हम बोलेंगे, domain, तो domain भी एक set हुआ itself, और उसके अंदर क्या आया, उसमें first elements आ गए, a, b, और c, और co domain क्या हुआ, oh sorry, range क्या हुआ, domain के साथ हमेशा य जाद रखो, range second element relation के हुए, यानि अली, भानू और चारू जो link थे, चीक है जी, और एक तीसरा word है, domain आपको clear हो गया, range आपको clear हो गया, और तीसरा word है, co domain, co domain किसे बोलते हैं, हम पूरे queue को co domain बोल देते हैं, पूरा जो मेरा queue है, that is called co domain, यानि कि सीधी ची बात है, range जो है co domain में से निकल के आती है, इसलिए हम कह देते हैं, कि range is subset of co domain, हैं जी clear है सबको, पूरे को question आया है, कि range और co domain same ही नहीं है क्या, देखो आप ध्यान से देखोगे, तो अली, भानू और चारू सिरफ तीन जो हैं, वो range में आ रही है, क्योंकि उनका relation है, दिव्या जो है, वो हम लिख रहे हैं, relation यह है मेरे, नीचे वाले, इनको जब लिख रहे है, तब अली, भानू चारू, वो range है, लेकिन जब हम दिव्या को include कर रहे है, तब पूरा क्यों बन रहा है, that is co domain, इसलिए range is subset of co domain, clear है जी, next question आया जी, कि range और image में क्या difference है, तो आप देखो, image क्या ची अली, चीक है जी, तो अली एक single element है, तो single element जो है वो image है, range जो है, image का पूरा set है, अली, भानू, चारू, इनका पूरा set जो है, वो range है, यानि कि image का पूरा set ही range है, clear होगे जी आपको, चलो जो है, इसी example को और अच्छे समझते हैं, देखो, यह मैं aero diagram मना रहा हूँ आपक को कि aero diagram से बड़ी जलदी समझ आती है, तो यहाँ पे क्या था मेरे पास, यहाँ पे मेरे पास था, A, B, C, चीक है, यहाँ पे मेरे पास था, Ali, B से एक नाम थाःग का बंडू, चीक है, इसी एक और नाम था, कुछ भी लगा लेते हैं, बिकरम लिख लेते हैं, कुछ भी चारू ले लेते हैं, और D से एक नाम था, दिव्या, अब उसने कहा था, उसने हमें, यह हमारा P था, तो यह कहा, आप इसे A लेना चाहें, A ले लेते हैं, यह सेट B है, अब उसने रिलेशन क्या हमें बोला था, उसने हमें रिलेशन कहा था, कि रिलेशन, R is X, Y, such that X is फस्ट लेटर, X is, फस्ट लेटर, ठीक है जी, फस्ट लेटर, और Y, यह उसका रिलेशन था, रिलेशन था, राइट, वेर, X बिलॉंग्स टू A, and Y बिलॉंग्स टू B, यह कम्प्लीट रोस्ट ने सेट बिल्डर फॉर्म दे दी, अब जब हमने इसकी रोस्टर फॉर्म बन कनेक्ट करना हैं, A मेरा अली से कनेक्ट हुआ, ठीक है, B मेरा भानू से कनेक्ट हुआ, B ही मेरा बिकरम से भी कनेक्ट हुआ और C मेरा चारू से, अब आप ध्यान की बात यह befले कि धिव्या यहां अकेली है राइट मैं आपको एक additional करता हूँ मैं यहां पर आपको एक e भी दे देता हूँ चलो जी तो e भी किसी के साथ link नहीं हो रहा है ठीक है अब क्या होगा अब इसमें relation relation ही आगया अब relation को क्या लिखेंगे रोस्टर फॉर्म में लिख लेते हैं रोस्टर फॉर्म में जब मैं relation को लिख रहा हूँ इसी को तो मेरा क्या आ रहा है ए कॉमा अली ठीक है जी capital यह small जैसे मर्जी लिख लो दूसरा मेरा बी से बानू तीसरा मेरा सी से बी से एक और है विक्रम सी से मेरा चारू ठीक है और बस इतने ही है मेरे यह चार मैंने बना लिए यह close कॉमा is complete तो यह मेरी रोस्टर फॉर्म है ठीक है अब हमारे पास क्या आगया यह define होगा हमारा relation पूरा और हमने इसको हर फॉर्म में लिख भी लिया है अब यहां से हमारे जो vocabulary यानी शुरू हुई थी वो क्या थी सबसे पहली वोस की simple जो मेरे first letter का set है जो मेरे ordered pair में first elements का set है ठीक है जी तो इसमें क्या है ABC है आप यहां भी देख सकते हो A connect हो रहा है B connect हो रहा है C connect हो रहा है E connect नहीं हो रहा है तो सिरफ जो ABC है वो आएगी domain ठीक है जी तो domain क्या होगी domain मेरे जो set है that would be ABC जो सिरफ connect हो रहे है जो use हो रहे है इसका मतलब क्या हुआ use वाले सारे element relation में आते हैं तो इसलिए domain relation से निकल के आती है ठीक है जी आप पूरे a set को domain नहीं कह सकते हैं क्योंकि उसमें e है जो use नहीं हुआ relation के अंदर तो relation का first element जो है वो domain मनाता है और relation का ही second element यानि अली भनू और विक्रमेंट चारू वो बनाती है range तो second elements को relation के क्या बोलेंगे हैं उनके set को range जो यहां हो जाएगा अली भनू बिक्रम एंड चारू तो यह range हो जाएगी तो relation में से जो निकलेगा that is domain and range अब रही बात एक और word आया था image image is simple a के साथ अली जा रहा है तो अली जो है a की image है ठीक है जी अली is image तो a element यह image मैं अली के उपा लिक्रा हूँ यह सिरफ element है हर की b की image भनू है b की विक्रम है c की चारू है ठीक है जी और a को हम functions में आके जाके पढ़ोगा pre image बोल देते हैं easy है याद रखना है इसलिए मैं दोनों इक अठे ही बता रहा हूँ कि first element pre image हो जाता है second element sort of image हो जाता है अब यह elements है image का जो elements है उनी का set जो है basically range है और pre image के elements हमारी domain है clear है अब एक word बचता है and that is co domain तो पूरे के पूरे b set को ही co domain कहा जाता है ठीक है जो usable part है that is usable part कौन सा आपका that is Ali, Bhanu, Vikram and Charu यह मेरी range है ठीक है क्योंकि यह relation में use हो रहा है तो इसका क्या मतलब हुआ इसका सीधा सा मतलब यह हो गया कि range जो है वो sub part है यानि कि range set that is subset of co domain हाँ अगर मेरा पूरा use हो जाता है तो यह equal to भी लग सकता है ठीक है तो इसका मतलब यह range और co domain बराबर भी हो सकते है अगर पूरे use हो जाता है मेरा co domain ठीक है similarly यहाँ पे भी हमने क्या देखा कि जो मेरा part use हो रहा है यानि कि A, B, C यह part जो use हो रहा है that is domain तो domain range हमें क्या है जो relation में use होती है that is domain range, co domain पूरी और range is subset of co domain अब example शुरू करते हैं example 7 देखो क्या बोल रही है let A एक set दे दिया आपको उसने define define a relation R from A to A A से अपने उपर ही करना है ठीक है जी from A to A relation को अपने define करना है by R क्या दिया देखो उसने कि X, Y such that Y is equal to X plus 1 तो Y क्या होने वाला आपका X plus 1 होने वाला है तो इसमें हम क्या गरते हैं इसमें normally हम A को दो बार बना लेते हैं A को आप दो बार बना लेंगे क्योंकि A to A जा रहा है तो इसमें ये A आगया और यहां भी A ही लिखेंगे क्योंकि relation हमारा का है from A to A ठीक है अब A क्या है 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, and 6 similarly यहां भी लिख लेते हैं 1 क्योंकि A तो चेंज होगा नहीं A तो वही रहेगा 4, 5, and 6 अब relation क्या है relation is X, Y X हमारे हम हमेशा first element में से उठाएंगे ये वाले elements मेरे हमेशा X होंगे सारे इसके अंदर वाले ठीक है ये सारे X होंगे और ये सारे Y होंगे तो relation क्या है Y is equal to X plus 1 X plus 1 मेरे relation आगया तो X plus 1 जब मेरे relation आएगा यहां में उपर कर कैसे लिख देता हूँ अलकासा कि relation is X plus 1 Y is equal to X plus 1 अब X 1 होगा इसमें 1 add करूँगा तो 2 आ जाएगा तो 1 से 2 होगे connect 2 से 1 add करूँगा 3 होगे connect 3 से 4 होगे connect 4 से 5 होगे connect और 5 से 6 होगे connect अब यहां पे 6 बच गया और यहां पे देखो आप 1 बच गया क्योंकि 6 है 1 add करूँगा 7 तो है नहीं आगे उसमें और यहां पे भी 1 बच गया ठीक है अब क्या बोल रहा जी 1st part पड़ते है depict this relation using an arrow diagram तो यह तो arrow diagram तो मेरी आगे जो मैंने बना दी ठीक है xy को नहीं शो करना xy को आप अठा देना xy मैंने सिर्फ आपके understanding के लिए लिख क्या है अच्छा second क्या है write down the domain co domain and range of r अब आपको domain बतानी है co domain बतानी है and range बतानी है तो domain क्या हो गई domain मेरी देखो simple ही हो गई 1 से लेके 5 तक क्योंकि यह सारी यूज हो रहे तो domain is my 1,2,3,4 and 5 right code domain क्या है code domain पूरा set है code domain तो मेरा पूरा set यह आजाएगा पूरा लिख देना और range क्या है range of relation range मेरी 2 से लेके 6 तक है क्योंकि वह utilize हो रही है second element y है तो range is 2,3,4,5 and 6 ठीक है इसने क्या किया हुआ इसका भी आप चेक कर सकते है relation इसने roaster form में लिख लिया ठीक है roaster form में आप देख सकते हो 1 के साथ attach हो रहा है 2 ठीक है इस relation से 1 की image क्या है 2 2 की image क्या है 3 3 की image 4 4 की 5 5 की 6 सारे लिख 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 लिए इसने first element domain बन रहे है देखो बड़े राम से second element का set जो है range बन रहा है ठीक है code domain पूरा a set ही रहेगा क्योंकि this set भी यह है तो यह ऐसे किया जाते है question next is example 8 example 8 क्या बोल रहे है example 8 क्या रही है the figure 2.6 show the relation between the sets P & Q एक relation बता रहा है P & Q के बीच में write this relation आप उसने arrow diagram given कर दी relation आपसे मांग लिया write this relation in first part में set builder form में बताना आपको second part में roster form में आपको बताना है what is its domain and range और domain और range भी आपको बतानी है तो हम यहाँ देखते है क्या pattern मन रहा है 9 को उसने किस से link कर रहा है 9 को उसने 3 से भी link कर रहा और minus 3 से भी तो इसका मतला square root है ठीक है जी तो 9 का square root है check कर लेते हैं आगे 4 को उसने किस से कर रहा है 2 से भी कर रहा है और minus 2 से भी कर रहा है ठीक है बात यह भी clear है और 25 को उसने 5 से कर रहा और minus 5 से का रहा है, obviously square root हो रहा है, तो आप क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर लिख सकते हैं, या तो कि relation क्या बन गया, जो y है, that is square root of x, but numbers है, numbers के case में plus आता, equation नहीं है, ठीक है, तो better क्या है, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, और x is equal to y का square, यह आपके पास यह भी option, ठीक है, तो x is equal to y square करेंगे, तो देख सकते हैं, कि y का square x बन रहा है, अब यहाँ पर उसने क्या use किया देखते हैं, तो it is obvious that the relation x is square of y, इसने second वाला use किया, तो set builder form में कैसे लिखेंगे, बड़े ध्यान से देखो, r is equal to x, y ordered pair, such that x is square of y, इसने English ही लिख दी, आप मैं suggest करूंगा, x is equal to y square use करेंगे, where x belongs to p, यह बहुत जरूरी है, and y belongs to q, यह लिखना भी उतना ही जरूरी है, roaster form, it is simple, roaster form में बिल्कुल सिंपल है, 9 3 पहला बन गया, 9 minus 3 दूसरा, 4 2 और 4 minus 2 अगला, फिर 25 5 और यह bracket close, यह मेरा बन गया, roaster form, domain and range, simple, सारे यूज हो रहे हैं, यहाँ पर, 9 4 और 25 domain आ गई, बिल्कुल ठीक है, हमारी है, पर देको domain आ गई, और range क्या आ रही है, range आप देख सकते हैं, 5 आ रहा है, 3 आ रहा है, 2 आ रहा है, minus 2 आ रहा है, minus 3 आ रहा है, और minus 5 आ रहा है, तो यही 6 elements उसने set में लिख दिया, that is range, ठीक है जी, तो यह मेरा set complete होगे, answer यह है मेरा next, next क्या बोल रहा है, यह note पहले देख लेते हैं, that is important, तो note क्या बोल रहा है, देखो, the total number of relations that can be defined from a to set b, is the number of possible subsets of a x b, ठीक है, if and if, अगर a set के अंदर p elements दी है, b set के अंदर q elements दी है, then a cross b में कितने elements होते हैं, हमें पता है, p cross q, oh sorry, p into q, so total number of relations कितने हो जाएंगे, 2 raise to par p q, super important, ठीक है जी, क्या बोल रहा है वो, कि अगर मेरे पास एक set में p elements हैं, और दूसरे set में मेरे पास q elements हैं, तो मेरे number of relations कितने हो जाएंगे, number of relations will be, 2 raise to par p into q, ऐसा क्यों निकल किया आगा, क्योंकि आप देखो, जब a cross b करोगे, तो कितने elements आएंगे, जब आप a cross b करेंगे, तो p into q element आएंगे, अब p into q element आएंगे, तो relations क्या है, relation subset ही तो है, a cross b का, तो क्योंकि relation is subset of a cross b, तो maximum कितने होंगे, इसी के बराबर हो सकते हैं, जितने इसके A x B के subset होंगे, अब A x B में तो इतने elements हैं, PQ, तो इसके number of subsets क्या होंगे, 2 raise to par PQ, that means relations भी कितने हो सकते हैं, 2 raise to par PQ relations हो सकते हैं, super important thing. Next is example 9, let A is this set and B is this set, find the number of relations from A to B, तो अब यह simple है, पीछे ही हमने पड़ा, अब A x B में कितने elements हो जाएंगे, 2 into 2, 4 हो जाएंगे, A x B में मेरे पास 4 elements हो जाएंगे, तो 2 raise to par 4, 16 मेरे number of relations हो जाएंगे, यहीं दिखा रहा है, वो A x B उसने निकाल के दिखा दिखा दिया, आपको 4 elements, जबकि आपको ऐसी पता होना चाहिए, 2 into 2 हो जाएंगे, और उसके बाद, N A x B में आपके 2 raise to par 4 elements, यानि कि 16 elements हो जाएंगे, ठीक है, clear है जबको, अब इसके बाद एक छोटी सी चीज है, देखो, रिमार्क में, लास्ट में, जो हमने पढ़ा था, A to A relation, a relation R from A to A, इसको हम relation on A भी बोल देते हैं, ठीक है, तो अगर आपको question में relation on A आगया, तब भी मतलब A to A है, और otherwise, ये relation R from A to A है, तो भी है, तो ये to A to A, या on A, A की बात है, so let's start exercise 2.2, अब इसमें क्या बोल रहा है, first question, let A is equal to this set, 1 से 14 तक numbers है, define a relation R from A to A, A to A पर है करना है, by R is equal to x, y, such that 3x minus y is equal to 0, ठीक है, जे वेर x and y belong, दोनो A को बिलों करना है, तो ठीक है, उसने में दे दिया, write down its domain, core domain and range, ये निकल जाएंगे, एक बार relation define होगा तो, तो relation क्या है, 1, 2, 3, 4, up to 14 तक जा रहा है, right, ये मेरे पास A आ गया, फिर A to A ही जा रहे है, तो यहाँ पर भी एक मेरे पास A आ जाए, ठीक है, relation क्या है, 3x minus y is equal to 0, या इसको मैं अगर असानी से कर दूँ, तो क्यों होगा, y को transpose कर दो, तो y is equal to 3x हो जाएगा, ठीक है, ये मुझे simple लग रहा है देखने में, तो मैं अगर 1 लूँगा, तो 1 के साथ मेरा यहाँ पर क्या connect होगा, 3 multiply होके 3 connect होगा, that means 2 और 1 तो मेरे छूट गए, अब 2 के साथ मेरा क्या connect होगा, मेरा 6 connect होगा, मतलब 4 और 5 भी मेरे बीच में छूट गए, उसके बाद 3 के साथ मेरा 9 connect होगा, उसके बाद मेरा 4 के साथ 12 connect होगा, ठीक है जी, 5 के साथ मेरा कुछ connect नहीं हो सकता, क्योंकि 15 है नहीं, 14 मेरा last था, तो बाकी सारे मेरे छूट जाएंगे जैसे 7 और 8 भी छूट गया 9 और 10 भी छूट गया sorry 9 तो आ गया 10 और 11 छूट गया ठीक है 13 भी छूट गया और 14 भी छूट गया अब relation क्या relation कुछ भी नहीं बचा relation मेरा अगर मैं roster form में लिखूंगा तो 1,3 2,6 and 3,9 and lastly 4,12 तो यह मेरा roster form आगया relation का ठीक है जी arrow diagram यहां पे ही है अब आपको बड़े अराम से क्या लिखना है domain, domain आप देख सकते हो first letter यहां से उठा हो चाहे diagram में से उठा दो तो domain जो है that is my 1,2,3 and 4 और range क्या आएगी मेरी range is second letters 3,6,9 and 12 3,6,9 and 12 और code domain क्या आईगी code domain मेरा पूरा का पूरा A ही आजाएगा तो आप A को पूरा उठा के लिख देना क्योंकि यह पूरी की पूरी code domain and that is A, A set को पूरा लिख दो that is code domain clear है सबको second question देखो मेरा क्या बोल रहा है second question एक काम करते हैं के लिए space है तो इसको वही पर ले चलते हैं copy करते हैं क्या बोल रहा है second question second question कहा रहा है define a relation R on the set N of natural numbers natural numbers का set है on set है मतलब n to n न जारा है relation y relation क्या है x, y such that x y is equal to x plus 5 y is equal to x plus 5 x is a natural number less than 4 एक और condition दे दी उसने x जो है natural number कहां से है less than 4 है और x y दोनों ही natural number को belong करते हैं depict this relationship using roster form write down the domain and range तो इसने सिरफ roster form में answer मंगा है लेकिन हम क्या करते हैं फटा-फट एक अपनी arrow diagram मनाते हैं और फटा-फट समझ लेते हैं अब n to n जाने को बोला है n to n तो मेरा ये बनेगा लेकिन relation क्या दिया है उसने relation दिया है उसने y is equal to x plus 5 ठीक है जी ये भी समझा रहा है लेकिन उसने एक line और add कर दी x is a natural number less than 4 x तो ये है natural number less than 4 तो सिरफ ये 3 नहीं ले सकता हूँ मैं स्याल तो मैं लहीं नहीं सकता हूँ ठीक है अब set n है लेकिन x उसने define किसमें किया है x उसने सिरफ relation में define किया ध्यान देना कि end to end जा रहा है तो मतलब ये end less जाएंगे 4, 5, 6 लेकिन relation में मैं सिरफ 3 use कर पाऊँगा ये वाले 3 क्योंकि relation में उसने condition लगा दिया कि x is a natural number less than 4 अब इधर भी पूरा मेरा y की जगा भी पूरा मेरा आ रहा है natural numbers का set लेकिन मैं जब उसमें क्या करूँगा x plus 5 करूँगा x plus 5 करूँगा तो y के साथ one के साथ क्या जुड़ेगा six both two के साथ क्या जुड़ेगा seven जुड़ जाएगा three के साथ क्या जुड़ेगा eight जुड़ जाएगा जुड़ेगा आगे भी जा सकता है लेकिन उसने competit nga कर दी है तो बाकी तो मेरे बची जाएंगे बाकी तो यूजी नहीं हो रहे है मेरे ना उपपर यूज हो रहे हैं 1,2,3,5 एट्सेक्टरा ठीक है ना आगे वाले यूज हो रहे हैं अब मेरा जो answer है रोस्टर फॉर्म में इस relation को मैं कैसे depict कर पाऊंगा वह सिम्पल आगया देट इस 1,6,2,7,3,8 यह मेरा बन गया अब डोमें एं रेंज सिम्पल है डोमें इस 123 एं रेंज is 6,7,8 यह इसने मेर से मांगा था क्वेश्चन नमबर 3 देखो क्या बोल रहा है क्वेश्चन नमबर 3 क्या रहा है एं असने एक चाहिए बी साट देदिया उसने एक डिफाइन रिलेशन फर्म आर A to B बाई X,Y such that the difference between X,Y is odd, X और Y के बीच में डिफरेंस बड़ रहेगा, X,A को बिलोंग करेगा, Y,B को बिलोंग करेगा, राइट आर इन रोस्टर फर्म तो रोस्टर फर्म में आपको लिखना है तो इसको अगर आप सिरफ रॉस्टाफों माना है आप हमें समझ आता है तो अगर मैं डिरेक्ट इसको लिखने की ट्राई करूँ कोशिश करें तो connection मेरा जो डिरेक्ट बनेगा रॉस्टाफों में हो क्या बनेगा पहले x आएगा देखो, x, y में तो मैंने 1 ले लिया तो 1 के साथ मेरा अब b में देखो, a to b जाना है 1 और 4 में difference कितना odd है बिल्कुल है 3 का difference है, 1 और 6 में भी बिल्कुल है 1 और 9 में नहीं है 8 का difference है, छोड़ दूँगा मैं ठीक है, ऐसे ही 2 के साथ try करूँगा, 2, 4 का नहीं है 2, 6 का नहीं है, 2, 9 का है फिर मैं 3 के साथ try करूँगा, 3, 4 का है 3, 6 का है 3, 9 का नहीं है, आप 5 के साथ try करेंगे, 5, 4 का बिल्कुल है 6 और 5 और 6 का भी बिल्कुल है और 5 और 9 का नहीं है, तो six पे close हो जाएगा मेरा, तो यह मेरा देखो बिना किसी उसके मैंने direct ही लिखती है, रोस्टर फॉर्ट क्वेश्चन देखो, क्या बोल रहा है, इन फिगर 2.7 शोज, दा फिगर शोज अर रिलेशनशिप बिट्वीन दे सेट पी एंड क्योंकि एक है, देखो five के साथ three का देखते हैं, क्या attachment है, क्या बन सकता है, दो का gap आ रहा है, six का, four का भी दो का gap आ रहा है, और y का, और seven का और five का भी दो का gap आ रहा है, तो that means, अगर मैं x में से दो माइनस कर देता हूँ, तो y आ रहा है, तो यह मेरा रिलेशन हो गया, तो set builder form में मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ, set builder form में मैं इसको लिख सकता हूँ, first part कर रहे हैं, fourth का, set builder form में मैं लिखेंगे, relation is set of all x, y such that y is equal to x minus 2, y x minus 2 होगा है, where x belongs to p and y belongs to q, relation को पूरा करता हूँ, second part, roster form में लिखना है आपने इसको, तो roster form में हम इसको बड़े राम से लिख सकते हैं, 5,3, 6,4 and 7,5, चेक हैं, और domain and range कहा है, domain and range सिंपल है, domain is, पहला पहला 5,6,7 पूरा ही दिख रहा है मुझे, और range कहा है जी, range मुझे बात वाली पूरी दिख रही है, 3,4,5 पूरा यूटिलाईज हो रहा है, तो range is 3,4 and 5, फिफ्थ देखो क्या बोल रहा है, फिफ्थ कह रहा है, a set उसने दे दिया आपको, let are be the relation on a defined by, a, b, a, b, दोनो a को belong कर रहे हैं, ठीक है, is b is exactly divisible by a, a, तो b जो है, वो exactly divisible by a होना चाहिए, ठीक है जी, अगर मैं, sorry, अगर मैं, a यहाँ पर बना रहा हूँ, 1, 2, 3, 4 and 6, और a ही दुबारा बनाऊंगा मैं, 1, 2, 3, 4 and 6, अब इसमें क्या करना है, यह मेरा a है, चीक है, यह small a के elements है, और यह small b के elements है, उसमाल b है यहाँ पर, अब उसने बोला है, b is exactly divisible by a, अब b जो है, one किससे exactly divisible हो रहा है, one से ही, two किससे हो रहा है, two और one दोनों से ही, चीक है, three किससे हो रहा है, three और one से हो, सारे ही हो रहा है इसका, छीक है, two, one से भी हो रहा है, four, four से हो रहा है, two से ब्रια हो और one, तो इस पैटर्न को देखते हुए, हम roaster farm अगर लिखेंगे तो क्या बनेगी इमारी roaster firm, फर्स्ट पार्ट का अंसर क्या बनेगा क्योंकि x का 1 अब x वाले जो है वो exactly divide कर रहा है ठीक है यह जो है वो divisor हो गया ठीक है 1 किसको divide कर रहा है सबको कर रहा है तो 1 के साथ तो सारे ही आ जाएंगे 2 किसको divide कर रहा है 2 को divide कर रहा है और 2 4 को divide कर रहा है और 2 6 को divide कर रहा है ठीक है जी तो 3 किसको कर रहा है 3 3 को कर रहा है और 3 6 को कर रहा है 4 किसको कर रहा है 4 4 को कर रहा है और 6 6 को कर रहा है बीच में सब कॉमा लगाओ और इसको close कर यह मेरी roster form आ जाएगी domain second क्या है find domain of our domain तो मेरी सारी यूज़ हो रही है तो one two three four five six पूरा का पूरा ए ही हो गया five नहीं है sorry और third range range में देखो आप क्या आ रहा है range में one भी आ रहा है two भी आ रहा है सारे ही आ रहा है range में कि कोई बच रहा है नहीं सारे ही रहा है तो range भी मेरा यह पूरा का पूरा ही आ जाएगा देखो इसमें एक एरर है कि one five नहीं आएगा इसको काटना आपने क्योंकि five तो element ही नहीं है यह flow में mistake होगी है बाकी में five पहीं नहीं लिखा है नहीं लिखा है बाकी ठीक है sixth question क्या बोल रहा है determine the domain and range of relation y की जगा इसने x plus five लिख दिया तो relation direct यहीं से निकल के आ रहा है क्योंकि x, y लिखते है न तो y क्या हो गया मेरा x plus y हो गया relation उसने इसी के बीच में दे दिया where x belongs to x किसको बिलॉंग कर रहा है इसको बिलॉंग कर रहा है चिक है जी तो उसने आपको दे दिया कि जी x मेरा 0, 1, 2, 3, 4, and 5 है इसके बाद relation क्या है मेरा? relation is x plus 5 तो 0 के में जब मैं add करूंगा तो मेरा क्या चीज आएगी? 5 आजाएगा 6 आजाएगा 7 आजाएगा 3 में 5 करेंगे 8, 9, 10 ठीक है जी? x plus 5 के उसने y के उपर कोई उसने वो नहीं दी तो मेरा ये तो आएगा याएगा कितना बड़ा है मुझे नहीं पता तो उसने सिरफ domain range मांगिए वो मैं फटाफट यहां से दे सकता हूँ आपको domain मेरी ये 0 से 5 पूरी की पूरी है और range मेरी 5 से 10 ये पूरी है चीक है जी इतना सिंपल है इसको आप देखो जब आप question करेंगे तो आप इसको proper roster form में लिखेंगे कि relation मेरा क्या है जी? relation is 0,5 1,6 फिर उसके बार 2,7 फिर 3,8 फिर 4,9 फिर 5,10 ऐसे proper लिखेंगे हर बार जितनी बार आप लिख सकते होंगे roster form में और फिर यहां से domain लिखेंगे और फिर यहां से range लिखेंगे चीक है जी जो भी आपका set बन रहा है उपर से 0 से 5 तक बन रहा है domain 0,1 से लेके 5 तक और range के बन रहा है मेरी 5,6,7 से लेके 10 7th question write the relation x is equal to xq where x is a prime number less than 10 ठीक है जी तो यह भी उसी type का x को prime number less than 10 अगर लोंगा तो क्या आएगा 2,3,5,7 बस यह होते हैं prime number less than 10 तो अब इसका cube मुझे निकालना है 2 का cube क्या हो जाएगा 8 हो जाएगा 3 का cube कितना हो जाएगा 27,5 का cube 125 और 7 का cube is 343 तो इसमें simple variable diagram है होगी तो अब आपको क्या करना है write the relation, relation लिखना मुझे तो relation मेरा क्या हो जाएगा जी relation is 2,8 3,27 5,125 and 7,343 brackets closed बीच में भी proper commas तो रोस्टर फॉर्म में लिखना था मुझे यह मेरा relation आगा next is 8th question क्या बोलता है let A is equal to this set and B is equal to this set find the number of relations from A to B तो A to B में अमने number of relations निकाल ले हैं ठीक है तो N A मेरा कितना हो गया जी N A मेरा 3 element है एक अंदर N B यानि B के अंदर मेरा कितने हैं दो elements है यानि की A cross B में कितने elements हो जाएंगे मेरे 3 into 2 6 हो जाएंगे अब जो relations है total number of relations इसी का subset बनेगा maximum so total number of relations can be 2 raise to power total number of relations कितने हो जाएंगे 2 raise to power 6 इसको solve करके लिखने solve करके लिखने 64 आएगा इतने है मेरे total number of relations next question question number 9 let R be the relation on Z integers के अपर relation है defined by R is equal to A B such that A, B both belong to integers and A minus B is an integer A minus B भी है integer होना चाहिए यह relation आगा है find the domain and range of R तो इस relation को समझते है क्या बोल रहा है वो कह रहा है सबसे पहले तो कि मेरा Z on Z है relation on Z है तो Z from Z to Z रहेगा अब वो कहता है A इदर से B इदर से right अब A minus B जो है वो integer होना चाहिए तो मैं अगर A में से एक integer में से अगर एक integer को minus करूँगा तो I think हमेशा एक integer ही आएगा कोई भी example ले सकते है आप 2 को 3 में से minus करेंगे तो minus 1 आएगा 3 को 2 में से minus करेंगे तो plus 1 आएगा चीक है minus 1 को आप minus minus 3 कर देंगे तो भी आपका plus 2 ही आने वाला है तो इसका अब दर सारे integer ही आएगे हमेशा कोई problem है नहीं इसमें तो इसमें अगर कोई problem नहीं है तो मेरी domain भी जो है जो relation है वो खूदी पूरा Z बनता जा रहा है तो domain जो है मेरी वो भी क्या रहेगी वो भी मेरी Z रहेगी और जो मेरी range है वो भी पूरी Z रहेगी कुछ मेरा miss होने का chance थो इसमें दिखी नहीं रहा मुझे इसमें आप थोड़ी से क्योंकि बहुत ही इसमें marks लाने के लिए आप इसको कैसे कर सकते हैं इसमें marks लाने के लिए आप इसको simple थोड़ी से English लिख देना कि that A minus B will always be integer चीक है so सारा मेरा Z जो है इसमें हमेशा दोनों तरफ connected रहेगा कोई भी miss out नहीं होने वाला इसमें मेरा चीक है जी तो थोड़ी से English के साथ आप इसको support कर सकते हो और domain range आपकी simple आई जाएगे